ही बदल जाएगी।
अब यही तो राज की बात है, आज कल में बदल जाएगी।
हम्म। आप राज बड़े रख रहे हैं और बाद में आप जो है खुलासा बड़ा कर रहे हैं।
पॉलिटिक्स में ऐसे ही चलता है, राजनीति है और इतना हिंट बहुत है कि सरकार बदल रही है।
हम्म। नाराज विधायक तो बहुत अच्छे दोस्त हैं आपके, तो साथ आने के लिए तैयार हो गए हैं।
हाँ हाँ, सब उनके अलावा बहुत तैयार हैं।
और भी?
हाँ आज तो जो फैंसीटर थे वो भी बदल गए,
हाँ, सारे बदल गए।
ऐसे ही होगा।
हम्म।
तो आप देखते जाइए दिन बाय दिन।
तो मुख्यमंत्री भाजपा का होगा या फिर?
भाजपा का होगा मुख्यमंत्री, बीजेपी का।
हम्म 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 हम्म।
हाँ पक्का।
कोई बातचीत हो पाई है अभी जो विधायक है?
बातचीतें चल रही हैं सारी रात, सारा दिन, सारी रात, कोई नहीं।
हाँ, वो तो हमने देखा। तो आपसे ये भी हम समझना चाहेंगे, अब प्राथमिकताएं जरा बता दीजिए। ये तो अभी चले।
प्राथमिकता है जो हिमाचल के लोगों को मुश्किलातें फेस करनी आ रही हैं। अब जो नॉन परफॉर्मेंस गवर्नमेंट थी, अब हमने परफॉर्मेंस वाली गवर्नमेंट लानी है।
तो जानकारी तो ये भी है कि जिन कांग्रेस के विधायकों ने आपको समर्थन दिया है, आपको वोट दिया है, वो ये कह रहे हैं कि प्रदेश हित में ही उन्होंने फैसला लिया है।
बिल्कुल, सबने प्रदेश इसमें लिया।
हम्म
यहाँ तो गवर्नमेंट फेल थी तो ये तो करना ही था।
हम्म हम्म
वो अपने वोटर को क्या मुंह दिखाते कि हम कोई काम नहीं कर सक रहे हैं, कोई उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी में काम नहीं हो रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये सारी चीज़ें सामने हैं।
तो सरकार बनाने का दावा तो आप पेश नहीं कर रहे हैं अभी।
करेंगे डे बाय डे, आगे देखें कि क्या होता है।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। अब वो तो एक्सक्लूसिव बातचीत इन्होंने हमसे की है, तो ये तो कह रहे हैं कि अब जो है सरकार ये बनाएंगे, सरकार जो है वो बदलने जा रही है।
बिल्कुल रणबीर, देखिए रणबीर, बीजेपी की अभी
यहाँ पर हिमाचल में हिमाचल का जो निज़ाम है वो बदलेगा।
रणबीर अभी देखिए बीजेपी की सरकार तो नहीं बनी है, लेकिन सीएम का जो सरकारी आवास है उसके पास बीजेपी के लोग जरूर मिलने लगे हैं।
जी जी हाँ, बिल्कुल, इसे सहयोग कहे आ, कुछ हम कहें इसको, लेकिन सुबह का वक्त है तो सुबह के समय हलचलें जो है बहुत तेज हैं। तो यहाँ पर जो अब राज्यसभा के सांसद हैं हर्ष महाजन, ये तो दावा कर रहे हैं कि सरकार जो है बदलने जा रही है, भाजपा का मुख्यमंत्री होगा, ये कहने जा रहे हैं। लेकिन बड़ी हलचल अभी होना बाकी है।
जी
कांग्रेस ने भी उम्मीदें नहीं छोड़ी हैं और जो नाराज विधायक हैं उनको मनाने की कोशिशें ज़रूर होगी। जो नाराज विधायक हैं वो हवाई मार्ग से आज यहाँ शिमला पहुंचेंगे। उन्होंने कहा है कि वो सबसे पहले अपनी बात रखेंगे। जिस तरह से उन पर आक्षेप किया गया है सोशल मीडिया पर, जो कांग्रेस के नेता हैं और जो मुख्यमंत्री ने उनको लेकर टिप्पणी की है उससे नाराज हैं। वो जो है खुद को गद्दार कहे जाने से आहत है। उनका यही अभी भी यही मानना है कि उन्होंने प्रदेश हित में ये फैसला लिया है और वोटिंग करना मतदान करना, किसे मतदान करना, वो विधायक का वो विधायकों का अधिकार है। उन्होंने अपने विवेक से फैसला लिया है। अब इंतजार यहाँ पर करना होगा, लेकिन यहाँ पर ये ओक ओवर की तस्वीरें ये अभी बता रही हैं कि यहाँ पर फिलहाल कोई अभी पहुंचा नहीं है। कुछ ही देर में हो सकता है कि यहाँ पर हलचलें तेज हो जाएंगी और कुछ नेता जो है यहाँ पर पहुंचेंगे।
बिल्कुल।
कुछ मुख्यमंत्री के करीबी जो हैं वो अभी ज़रूर यहाँ पर पहुंचे हैं। एक गाड़ी नज़र आई है, वो यहाँ पर अभी पहुंचे हैं। जो मुख्यमंत्री का जो निजी स्टाफ है वो भी यहाँ पर अभी जो यहाँ अपने घरों में रहता है, जो उनके सहयोगी रहे हैं, वो कुछ कुछ यहाँ पर पहुंचे हैं।
जी
थोड़ा जो है अभी ये भी जानकारी है कि विक्रमादित्य सिंह जो है।
चलिए, तो धीरे धीरे हलचल बढ़ेगी। रणबीर हमारे साथ हमारे साथ लगातार बने रहिए। सीधे राजभवन का रुख करेंगे शिमला का। हमारे सहयोगी राजेंद्र भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राजेंद्र, देखिए अब हलचल लगातार बढ़ती जा रही है और अभी आपने बीजेपी के कई विधायकों से, कई वरिष्ठ नेताओं से राजभवन के बाहर बातचीत की है और सबका संकेत यही है कि अगर मौका मिलेगा तो बीजेपी सरकार बनाएगी। लेकिन आप यहां पर देखिए कि बीजेपी की जो रणनीति है कि आज सदन में आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और सदन शुरू होने से पहले, आज की कार्रवाई शुरू होने से पहले ही बीजेपी ने एक तरह से जो अपनी नाराजगी है विधानसभा अध्यक्ष को लेकर, जो इससे पहले की कार्रवाई हुई उसे लेकर।